हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप सब देख रहे हैं Study with अभि। तो दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये देखने में काफ़ी छोटा आपको लग रहा होगा, लेकिन इसके पीछे थोड़ी कहानी है। देखिए, इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाई है इसके ऊपर, सेम यही क्वेश्चन है, part 1, ये part 2 है इस वीडियो का। part 1 की का जो वीडियो का लिंक है आपको इस डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को अगर हम सॉल्व करते हैं दो तरीके से तो इसका आंसर अलग-अलग आता है, ठीक है। दोनों सही तरीके हैं, आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस बा-, इस वीडियो को देखिएगा। तो यहाँ पे अच्छा होगा मैं यहाँ पे ऊपर लिख दूँ part 2, ठीक है, तो जिससे part 1 भी आप देख सकें। तो ये इसका क्या है, part 2 है, ओके। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, अब हम दोनों तरीके से इसको सॉल्व नहीं करेंगे, अब हम सॉल्व करेंगे जो तरीका इसका सही है, जो कि इसका सही आंसर होगा उसको। अगर आप दोनों तरीका देखना चाहते हैं किस तरीके से मैंने सॉल्व किया था, तो आप जाकर के part 1 को वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। देखिए इसमें सही तरीका क्या है। सबसे पहले हम bodmas अगर देखें तो हमारा बी होता है, ओ होता है, डी होता है और एम होता है, और यहाँ पे आपका होता है, आपका ये हो जाएगा ए और एस, ठीक है। तो बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओ का मतलब होता है ऑफ। ऑफ में यानी का जैसे हिंदी में होता है कि, अ, जैसे मान लेते हैं हिंदी में कि 250 का 5%, इस तरीके से जो का आता है उसको हिंदी में ऑफ बोलते हैं, वो हो गया, ठीक है, ऑफ। और डी आपका डिवीज़न हो गया, एम आपका मल्टीप्लिकेशन हो गया, ठीक है, और ए आपका एडिशन हो गया, और एस क्या हो गया आपका सब्सट्रैक्शन यानी कि माइनस हो गया, ठीक है। तो इन इस चीज़ को हम क्रम से करते हैं। ये बी आपका क्या हो गया ब्रैकेट, चाहे वो आपका ये वाला ब्रैकेट हो, ये वाला हो या फिर ये वाला हो, ठीक है। इस तरीके से ब्रैकेट्स होते हैं, तो ये ब्रैकेट्स हो गए, ठीक है। तो एक क्रम से करते हैं। अगर ब्रैकेट है तो पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर अगर ऑफ कहीं पे आता है तो उसको हम करते हैं, फिर कहीं डिवाइड आता है तो डिवाइड करते हैं, और फिर मल्टीप्लाई करते हैं, फिर ऐड करते हैं और फिर सब्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ों को क्रम से करते हैं। आइए इसका यूज़ करके हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे डिवीज़न तो है, ठीक है, लेकिन उसके पहले हमें यहाँ पे ब्रैकेट मिला है, तो पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो 3 इंटू टू और 1 को हम करते हैं तो कितना प्लस करेंगे तो 3 आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई लगा दिया क्योंकि इन दोनों का मल्टीप्लाई ही होना है इस, इसको सॉल्व करने के बाद, ठीक है, तो इसलिए हमने यहाँ पे इसको लगा दिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक हमारा आंसर आ गया, ठीक। अब यहाँ पर आने के बाद हमें डिवाइड करना है, ठीक है। डिवाइड करना है तो हम क्या करेंगे, इसका पहले मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, पहले हम डिवाइड करेंगे फिर मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। देखिए वास्तव में होता क्या है, जैसे अगर हम आपसे एक मिनट, यहाँ पे कन्फ्यूज़न कहाँ पे आती है वो मैं आपको बताऊँ। जैसे अगर सपोज करते हैं 2 में आपको प्लस करना है थ्री इंटू फाइव, ठीक है, थ्री इंटू फाइव है, तो क्या आप टू और थ्री को प्लस करके फाइव लिख देंगे और फिर फाइव इंटू फाइव करेंगे? ये तो गलत हो जाएगा। यानी कि टू प्लस थ्री के साथ में जो भी मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीज़न में आएगा उस पूरे का इसके साथ क्या होगा, ऐड होगा, ठीक है। ऐसे तो ये तो गलत हो जाएगा ना इस तरीके से। तो इसलिए मैं कह रहा था कि इन दोनों का क्या हम डिवाइड कर लेंगे, जो इसके साथ है क्या इसको छोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन देखिए यहाँ पे नियम ये लगेगा कि सबसे पहले हमें डिवाइड करना है, ठीक है। तो हम पहले डिवाइड करेंगे, तो नाइन में अगर हम मतलब नाइन को अगर हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है थ्री, और फिर ये इंटू में जो हमारा थ्री है और इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर नाइन आ जाएगा, ठीक है। अगर यहीं पे हम क्या करते हैं, अगर हम ऐसा सोचते हैं कि जैसे two plus three into five है, तो हम क्या करते हैं पहले जो प्लस के बाद वाला टर्म है पहले उसको तो हम इकट्ठा कर लेते हैं ना, कितना आएगा तो उसको प्लस करते हैं। तो यहाँ पे fifteen plus two seventeen answer हो जाएगा, ठीक है। वही चीज़ अगर हम यहाँ पे करते हैं कि डिवाइड करने से पहले जिस जिससे डिवाइड करना है उसको पहले हम पूरा कलेक्ट कर लेते हैं कि कितना है हमारा, उस पहले इकट्ठा हो जाए, ठीक है। तो फिर जैसे हम यहाँ पे एक चीज़ और समझ, जैसे मान लो कि हमने कहा आपसे कि आप हंड्रेड को डिवाइड करो ट्वेंटी फाइव से, ठीक है। तो आप हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव को ऐसे भी लिख सकते हो फाइव इंटू फाइव। तो अब देखिए आंसर क्या होगा, इसका आंसर फोर आएगा और इसका आंसर आपका हंड्रेड आएगा, ठीक है। अब देखिए सेम सेम चीज़ें दोनों भी हैं, लेकिन इसका आंसर अलग आया, इसका आंसर अलग आया, ठीक है। अलग क्यों आया, देखिए यहाँ पे हम थोड़ी सी मिस्टेक कर रहे हैं bodmas का नियम, ठीक है। तो इसको हम इस तरीके से नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि अगर ऐसा लिखेंगे तो इसका मतलब दूसरा हो जाएगा, इसका मतलब आपका ये वाला हो जाएगा, ठीक है। पहले हम इसको डिवाइड करेंगे फिर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे मैंने आपको इसको समझा दिया है कि इसका राइट आंसर नाइन हो जाएगा, ठीक है। कैसे होगा वो bodmas के नियम से हो जाएगा, ठीक है। इसको देख लीजिए। तो गाइस आपको ये वीडियो समझ में आई तो लाइक करना, चैनल को Subscribe करना। और part 1 जो वीडियो थी उसमें कई लोग कमेंट कर रहे थे कि इसका सही आंसर क्या होगा, तो इसका जो सही आंसर होगा वो नाइन होगा, ठीक है। लॉजिक क्या है वो देख लीजिए, और हमेशा bodmas के रूल से ही हम चलेंगे, जो जो पहले आएगा उसको हम करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को Subscribe करना। Thanks for watching.